Chanakya Niti की एक और वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। chanakya niti को पूरी तरह और अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, acharya chanakya के अनुसार युवावस्था में व्यक्ति जो कुछ भी अर्जित करता है, बुढ़ापे में वही उसका सहारा बनता है। लेकिन कुछ गलत आदतें युवाओं के जीवन को बर्बाद कर देती हैं। acharya chanakya ने 5 ऐसी आदतों के बारे में बताया है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम इन्हीं बातों के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे। नंबर 1, लापरवाही। दोस्तों, चाणक्य जी कहते हैं युवा कई बार अपने काम में लापरवाही कर जाते हैं, इसके कारण उन्हें नुकसान भी उठाना पड़ता है। अगर आपको किसी काम का अनुभव ना हो तो किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह लेकर वो काम करना चाहिए, जिससे कि सही मार्गदर्शन प्राप्त हो और किसी का नुकसान भी ना हो। नंबर 2, आलस। दोस्तों, आलस सिर्फ युवाओं का ही नहीं बल्कि हर व्यक्ति का शत्रु होता है। ये सिर्फ आपके समय को बर्बाद करने का काम करता है। चाणक्य का मानना है कि युवाओं के जीवन में आलस का कोई स्थान नहीं होना चाहिए। युवाओं को जीवन हमेशा अनुशासन के साथ जीना चाहिए और अपने सोने और जागने का समय तय करना चाहिए, ताकि आलस उन पर हावी ना हो सके और वो अपने मूल्यवान समय का सदुपयोग कर सकें। नंबर 3, नशा। दोस्तों, चाणक्य कहते हैं नशा करने की आदत भी युवाओं के लिए अभिशाप है। नशे से आर्थिक हानि होती है और साथ ही शारीरिक और मानसिक दोनों तरह से हानि होती है। नशा व्यक्ति को गलत संगति में ले जाता है। हर तरह से सक्षम होने के बावजूद भी ऐसा शख्स अपना बेहतर प्रदर्शन नहीं कर पाता। ऐसा व्यक्ति अपने वर्तमान को तो बिगाड़ता ही है, साथ ही भविष्य को भी खराब कर लेता है। नंबर 4, गलत संगत। दोस्तों, चाणक्य जी के अनुसार संगत का असर व्यक्ति पर जरूर पड़ता है। यदि व्यक्ति गलत लोगों के बीच में बैठेगा तो उसमें भी गलत आदतें जरूर आएंगी। इसलिए हर व्यक्ति को अपनी संगत को लेकर सजग होना चाहिए। गलत लोग आपको लक्ष्य से भटकाते हैं और आपके जीवन को अंधकार की ओर ले जाते हैं। नंबर 5, काम भावना। दोस्तों, चाणक्य के अनुसार युवाओं को कई बार कम उम्र में ही काम भावना जैसे गलत काम की लत लग जाती है। ये आदत उनका जीवन पूरी तरह से बर्बाद कर देती है। इससे ना सिर्फ उनका भविष्य बल्कि शरीर भी खराब हो जाता है। इससे उनका मानसिक संतुलन भी पूरी तरह से खराब हो जाता है और मनोमस्तिष्क में इसी तरह की बातें चलती रहती हैं।
दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें। दोस्तों मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.